नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कोल इंडिया से आई एक बड़ी न्यूज़ के बारे में। अभी कोल इंडिया से न्यूज़ आई, इन्होंने बताया कि जो फाइनेंशियल ईयर 2020 के लिए जो Target रखा गया है 660 मिलियन टन कोयले का Production का, उसमें कुछ कमी आ रही है। फ्रेंड्स, इसके अलावा आपको जानने को मिलेगा कि कोल इंडिया में प्रतिदिन कोयले का कितना उत्पादन होता है, प्रतिदिन जो है कितने मिलियन टन कोयला उत्पादन करता है हमारा कोल इंडिया। क्योंकि हम जानते हैं कि वर्ल्ड में जो है सबसे बड़ी कंपनी है कोल इंडिया, जो सबसे ज़्यादा कोयले का Production करती है। और भारत में अगर हम देखते हैं फ्रेंड्स, तो भारत में जो है लगभग 80% जो कोयले का उत्पादन होता है वो हमारे कोल इंडिया से होता है। जैसा कि आप न्यूज़ देख सकते हैं, इकोनॉमिक्स टाइम्स की यह रिपोर्ट है फ्रेंड्स। इन्होंने बताया कि जो Target रखा गया है फाइनेंशियल ईयर 2020-20 के लिए 660 मिलियन टन का, उसमें जो है वो कुछ कमी आ रही है। इन्होंने बताया कि अभी दिसंबर में जो है, अगर हम बात करें अप्रैल से दिसंबर तक के बीच में, तो 390 मिलियन टन कोयले का जो Production है वो हो चुका है। इसके अलावा जो Target में कमी है वो लगभग 270 मिलियन टन लास्ट क्वार्टर में हमें करना है। अगर हम बात करें प्रतिदिन की, तो प्रतिदिन कोल इंडिया में फ्रेंड्स 1.8 मिलियन टन कोयले का Production अभी हो रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं, कोलकाता से ये न्यूज़ है। इन्होंने बताया कि कोल इंडिया जो है वो अपना 660 मिलियन टन कोयले का जो Production का Target है उसमें कुछ थोड़ी सी कमी आ रही है। प्रतिदिन जो है लगभग 1.8 मिलियन टन कोयले का Production हो रहा है। अगर हम बात करते हैं दिसंबर तक, तो दिसंबर तक जो है 390 मिलियन टन कोयले का Production हो चुका है। अगला जो हमारा तिमाही बचा, जनवरी से लेकर जो अप्रैल की तिमाही होगी लास्ट क्वार्टर, इसमें जो है लगभग 270 मिलियन टन कोयले का हमें Production करना होगा। अगर हम इतना Production कर लेते हैं तो हम अपने जो Target है 660 मिलियन टन का 2019-20 का, उसको हम पूरा कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसमें हमने पता लगाया तो कोल इंडिया में जो है लगभग 1.8 मिलियन टन अभी Production हो रहा है और Target जो है लगभग 2.9 मिलियन टन कोयले का Production प्रतिदिन के हिसाब से रखा गया है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, आप सोचते होंगे हमेशा कि किस प्रकार जो है कोल इंडिया इतना Production करता है तो प्रतिदिन प्रति महीने इस प्रकार कितना Production होता है। तो आप जो है इस प्रकार से आप इसको कैलकुलेशन कर सकते हैं कि 660 मिलियन टन का Target है। इसके अलावा प्रतिदिन 1.8 मिलियन टन कोयले का Target हम अचीव कर रहे हैं। अगर हमें अपने Target को अचीव करना है 660 मिलियन टन के, तो हमको कम से कम प्रतिदिन 2.9 मिलियन टन कोयले का जो Target है वो पूरा करना होगा। फ्रेंड्स, आप लोग जानते ही हैं कि हमारे जो कोल इंडिया में Target रखा गया है वो प्रति वर्ष बढ़ते जाता है। इसके अलावा हमारी सरकार चाहती है कि लगभग 2024 के बाद जो है हमें किसी भी प्रकार का कोयले का आयात बाहर के देशों से ना करना पड़े, क्योंकि हमारे पास प्रचुर मात्रा में कोयले का उपलब्ध है रिजर्व, जिसके माध्यम से जो है हम अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति स्वयं ही कर सकते हैं। बट इसके बावजूद भी जो है हमें कोयले का आयात करना पड़ता है बाकी देशों से, जिसके कारण जो हमारी इकोनॉमी है वो डामाडोल हो जाती है और हमारे इकोनॉमी का भारी हिस्सा जो है वो अपना कोल, कोयले को आयात करने में चला जाता है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि 2018-19 में इतने समय तक हमने तीन सौ अंठावन दशमलव तीस मिलियन टन कोयले का Production कर लिया था, जबकि Target हमारा ज़्यादा है और अठारह उन्नीस बीस में जो है हमने तीन सौ तीस दशमलव अड़तीस मिलियन टन कोयले का Production जो है वो किया है। लगभग 7.8 परसेंट जो है हमने कोयला कम Production किया है। अगर हमें इसके हिसाब से चलना होगा कि हमें अपने Target को पूरा करना है तो 2.9 मिलियन टन कोयले का Production हमें डेली करना होगा। इसमें जो है हमें किसी भी प्रकार की बढ़ोतरी नहीं देखने को मिली है। फ्रेंड्स, अगर जनवरी से मार्च तक की बात करें तो जो है 2.5 मिलियन टन कोयले का Production डेली रहा, जो कि आप देख सकते हैं कि बिजली की में भी कटौती आई, बिजली के उत्पादन में, उसके साथ कोयले के उत्पादन में भी जो है इस साल बहुत ही ज़्यादा कटौती आई है। अगर आपको थोड़ा सा भी अगर आपने थोड़ा ध्यान दिया हो तो न्यूज़ के अकॉर्डिंग जो है बिजली में 8 परसेंट की कमी आई है बिजली उत्पादन में। फ्रेंड्स, 2018-19 में जो Target हुआ था पूरा वो छः सौ छः दशमलव नवासी मिलियन टन था, जिसमें जो हमारा डिस्पैच हुआ कोयला वो छः सौ आठ दशमलव चौदह मिलियन टन हुआ। और जो है लगभग इतने समय तक अप्रैल से नवंबर के बीच में जो है हमने पिछले साल जो Production किया था वो किया था तीन सौ बयानवे दशमलव जीरो टू मिलियन टन, जो कि इस साल जो है तीन सौ तिरसठ दशमलव तिरसठ million ton seven point two percent जो है वो कमी आई है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमारे सारे सेक्टर में जो है इस समय कमी हमें देखने को मिल रही है, चाहे कोयले के सेक्टर में हो या किसी भी प्रकार के उत्पादन Production के सेक्टर में, हमें चार चारों तरफ जो है वो मंदी दिखाई दे रही है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें तो 27 दिसंबर 2019 तक जो है लगभग 410 जो 410 मिलियन टन का Target था उतना ही पूरा किया है, जबकि हमारा Target जो था वो हमारा था चार सौ सड़सठ मिलियन टन। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि इतना कम Production हो रहा है। अगर इसी रफ्तार से हम चलते हैं तो लगभग पचहत्तर से पचास से पचहत्तर मिलियन टन कोयले का जो हम Production है वो कम कर पाएंगे। जो अगर हम बात करें फ्रेंड्स कि कंपनी कौन-कौन सी सबसे ज़्यादा Production करती है, तो आप जानते ही हैं महानदी कोलफील्ड लिमिटेड एमसीएल जो है वो दूसरे नंबर पे है और SECL south eastern coalfield limited ये पहले नंबर पे कोयले का Production करती है। सबसे ज़्यादा कोयले का जो Production होता है लगभग डेढ़ सौ मिलियन टन या उससे ज़्यादा कहीं, तो उसमें होता है एसईसीएल में और एमसीएल में। यही जो कंपनियां हैं यही हमारे पूरे कोल इंडिया को संभाल के रखी हुई है।
इनमें भी जो है हमें कमी देखने को मिली है, जबकि बाकी जो सेक्टर हैं, बाकी जो सब्सिडरी हैं, उनमें भी कमी आई है थोड़ी थोड़ी। बट ये जो मेजर कंपनियां हैं जिनको हम मानते हैं कि यह हमारी कोर प्रोडक्ट है, वो जो है हमारे उसमें सबसे ज़्यादा कमी देखने को मिली है फ्रेंड्स। एस की बात करें तो चौदह दशमलव पाँच परसेंट, साढ़े फोर्टीन परसेंट जो है हमें कमी देखने को मिली है और एम सी एल में नाइन पॉइंट एट परसेंट जो है वो हमें कमी देखने को मिली है। ये डेटा है फ्रेंड्स आपका 27 दिसंबर सन 2019 तक का। इन्होंने बताया कि 27 दिसंबर 19 तक जो है इतना मिलियन टन कोयले का Production हो रहा है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि किस रीजन से जो है कमी आई है, तो आप लोग जानते हैं कि इस साल मानसून के कारण जो है वो सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा मानसून के कारण, इसमें भी कमी आई और सारे सेक्टर में जो है हमें कमी देखने को मिली है इस साल। हम देखते हैं तो सारे सेक्टर, चाहे वो जीडीपी का सेक्टर हो, मैन्युफैक्चरिंग का सेक्टर हो या कोल इंडिया का सेक्टर हो, चाहे बिजली का सेक्टर हो, सारे सेक्टर में जो है हमें इस साल कमी देखने को मिली है। चारों तरफ से हमारा जो इकोनॉमी है वो गिरते ही गई है और आज जो है हमारी इकोनॉमी डामाडोल है। हम जानते हैं कि माइनिंग सेक्टर का जो है बहुत बड़ा इफ़ेक्ट पड़ता है हमारे जीडीपी ग्रोथ में, इसमें जो है हमें कमी देखने को मिली है। आप देख सकते हैं कमी जो है वह कितने परसेंट हुई है और हमारे जो माइनिंग का सेक्टर है उसमें बहुत सारे जॉब लॉसेस भी हुए हैं फ्रेंड्स, इसके कारण भी जो है वो कमी देखने को मिली है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends.